अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? Pakistan शोबिज़ इंडस्ट्री में कुछ ऐसी सेलिब्रिटीज़ मौजूद हैं जिन्होंने बहुत ही कम काम किया, लेकिन उन्होंने शोहरत की वो बुलंदियाँ हासिल कर ली जो लोग कई कई साल काम करने के बावजूद भी हासिल नहीं कर पाते। ये एटीज़ और नाइन्टीज़ का वो दौर था जहाँ पर social media प्लेटफॉर्म्स इतने आम नहीं थे, ना ही कोई पीआर प्रमोशन की जाती थी और ना ही कोई प्रोडक्शन हाउस अपने ड्रामे की प्रमोशन किया करता था। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Pakistan शोबिज़ इंडस्ट्री की उन सेलिब्रिटीज़ की जिन्होंने एटीज़ और नाइन्टीज़ के दौर में कम काम करने के बावजूद भी लोगों के दिलों में घर कर लिया और लोग आज भी उनको टीवी इंडस्ट्री में देखना चाहते हैं। लेकिन वो आजकल कहाँ है और किन हालात में है, आज वो सब कुछ जानेंगे हम इस वीडियो में। अगर आपको भी जानना है तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। So let's start the video. Shahnaz Sheikh ये Pakistan शोबिज़ इंडस्ट्री में एटीज़ की most beautiful, brilliant and talented actress थी। इन्होंने अपने कैरियर में ड्रामा सीरियल तन्हाइयाँ और अनकही में काम किया। इनका कैरेक्टर ज़ारा जो इन्होंने तन्हाइयाँ में प्ले किया था लोगों को बहुत पसंद आया। इनके और मरीना खान की जोड़ी को लोगों ने बहुत पसंद किया और इनको एवरग्रीन बना दिया। लोग आज भी इनको टीवी इंडस्ट्री में देखना चाहते हैं। इनसे एक इंटरव्यू में पूछा गया कि इन्होंने शोबिज़ इंडस्ट्री क्यों छोड़ दी, तो इन्होंने कहा कि शोबिज़ इंडस्ट्री एक प्रॉपर टाइम मांगती है जो कि मैं उसको नहीं दे सकती और मुझे बच्चे बहुत पसंद है, इसलिए मैंने टीचिंग के प्रोफेशन को अपनाया और आजकल ये यूनाइटेड स्टेट्स में रहती हैं। आशिर अज़ीम Pakistan शोबिज़ इंडस्ट्री के most famous and well known actor and writer रह चुके हैं। इन्होंने अपने कैरियर का आगाज़ ड्रामा सीरियल धुआं से किया था। ये ड्रामा सीरियल ड्रग माफिया और टेररिज्म के ऊपर बेस करता था। ये एक इमोशनल थ्रिल ड्रामा था। इस ड्रामे को लिखा भी आशिर अज़ीम ने था। इनका ताल्लुक कस्टम डिपार्टमेंट से था, जिसकी वजह से इन्होंने इस ड्रामे को लिखा ताकि लोगों में अवेयरनेस पैदा की जा सके। इसके बाद इन्होंने टीवी इंडस्ट्री में काम नहीं किया, लेकिन लोग आज भी चाहते हैं कि आशिर अज़ीम उनको ड्रामा इंडस्ट्री में नज़र आएँ। आशिर अज़ीम ने कुछ अरसा पहले एक फ़िल्म मालिक लिखी थी और उसको डायरेक्ट किया था। लोगों ने इस फिल्म को भी बहुत पसंद किया। आजकल आशिर अज़ीम यूट्यूब का चैनल रन कर रहे हैं, जिसमें वो लोगों को डिफरेंट सोशल इश्यूज़ के ऊपर अवेयरनेस देते हैं। सैयद कासिम शाह ड्रामा सीरियल फॉर ब्रावो चार्ली से शोहरत हासिल करने वाले सैयद कासिम शाह को लोग कैप्टन गुलशेर के नाम से भी जानते हैं। इनका मासूम चेहरा और शरारती हरकतें आज भी लोगों को याद हैं। Drama serial alpha Bravo Charlie में इनकी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस की वजह से लोग आज भी इनको पसंद करते हैं और ड्रामा इंडस्ट्री में देखना चाहते हैं। लेकिन इन्होंने शोबिज़ इंडस्ट्री में कुछ ख़ास काम नहीं किया। इन्होंने पाक आर्मी में एज अ कर्नल रिटायरमेंट ली और आजकल ये आईटी डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। इन्होंने अपने एक social media प्लेटफॉर्म पे अपनी एक पिक्चर आहद रज़ा मीर के साथ शेयर करते हुए कहा था कि बहुत ही जल्द वो फिल्म इंडस्ट्री में नज़र आएंगे। इसके साथ साथ ही शोबिज़ इंडस्ट्री की कुछ फाउंडेशन के साथ भी काम कर रहे हैं।
Abdullah Mahmood. Drama serial Alpha Bravo Charlie से शोहरत हासिल करने वाले अब्दुल्ला महमूद को लोग कैप्टन काशिफ किरमानी के नाम से भी जानते हैं। इन्होंने अल्फ़ा ब्रावो चार्ली में कैप्टन काशिफ किरमानी का कैरेक्टर प्ले किया, जो लोगों को बहुत पसंद आया और इस कैरेक्टर ने इनको एवरग्रीन बना दिया और ये शोहरत की उन बुलंदियों पर जहाँ पहुँचे जिसके लिए लोग कई कई साल लगा देते हैं। लेकिन एक्टिंग इनके पैशन और गोल्स में नहीं आती थी, जिसकी वजह से इन्होंने एक्टिंग को खैराबाद कह दिया। जब इन्होंने drama serial Alpha Bravo Charlie में काम किया, तभी आर्म फोर्सेस में अपनी सर्विसेज अंजाम दे रहे थे। ड्यू टू फैमिली इश्यूज इन्होंने आर्म फोर्सेस से भी बहुत जल्द रिटायरमेंट ले ली और ये शिकागो में शिफ्ट हो गए। 2014 में खबर सामने आई कि शिकागो में इनके घर को आग लग गई है, जिसकी वजह से इनका बेटा उस आग में जलकर जाँ बहक हो गया है और इनकी फैमिली बहुत बुरे तरीके से इंजर्ड हो गई है। इन्होंने बहुत कोशिश की कि हमेशा social media से दूर रहें और एक पब्लिक फिगर ना बने। इन्होंने कुछ अर्सा पहले अपना एक यूट्यूब चैनल भी बनाया था, जिस पर इन्होंने सिर्फ एक ही वीडियो अपलोड की और उसके बाद ही उसमें नज़र नहीं आए। शहनाज ख्वाजा Pakistan शोबिज़ इंडस्ट्री की most famous and well known actress and model रह चुकी हैं। शहनाज ख्वाजा ने अपने पहले टीवी डेब्यू करियर का आगाज़ drama serial Alpha Bravo Charlie से किया था। इसमें उन्होंने शहनाज का कैरेक्टर प्ले किया। लोगों ने इसमें इनकी अदाकारी को बहुत पसंद किया और इनको एवरग्रीन बना दिया। लेकिन ये पहला और आखिरी ड्रामा था जिसमें इन्होंने काम किया। इन्होंने एज आ मॉडल बहुत से ब्रांड्स के साथ काम किया। 1998 में इन्होंने यूनाइटेड स्टेट मूव किया। वहाँ पे इन्होंने शोबिज़ इंडस्ट्री में एज आ मॉडल काम किया, लेकिन उसके बाद इन्होंने अपने मेडिकल हेल्थ की पढ़ाई को परस्यू करना ज़्यादा ज़रूरी समझा। आजकल ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैरोलिना में assistant director resilience of recovery and strategy काम कर रही हैं। Faraz Inam drama serial Alpha Bravo Charlie का एक और यादगार कैरेक्टर कैप्टन फराज तो आपको याद ही होगा। फराज इनाम ने जब drama serial Alpha Bravo Charlie में काम किया तो उस वक्त वो एयरफोर्स में काम कर रहे थे। वो एयरफोर्स में एज अ फाइटर पायलट काम करना चाहते थे, लेकिन ड्यू टू वीक आईसाइट वो फाइटर पायलट नहीं बन सके, जिसकी वजह से इन्होंने एयरफोर्स को छोड़ दिया और इन्होंने एमबीए किया लम्स से। उसके बाद इन्होंने एज अ बैंकर जॉब की, लेकिन लोग इनको drama industry में देखना चाहते थे, इसलिए इन्होंने 21 साल बाद ड्रामा सीरियल अहद वफा से कम बैक किया, जो कि लोगों को बहुत पसंद आया था।
इनमें से आप किसको टीवी स्क्रीन पर दोबारा देखना चाहते हैं कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा। इस तरह की मोर इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब, वीडियोस को लाइक एंड बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले, जो कि बिल्कुल फ्री है। Thanks for watching.